दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Sml Samrat GS B S six truck के बारे में, जो कि दोस्तों आप मेरे सामने की साइड में देख सकते हैं। काफ़ी शानदार ये ट्रक है और इसके अंदर आपको काफ़ी बेहतर फ्यूल एफिशिएंसी के साथ साथ ड्राइवर को गाड़ी चलाने के लिए काफ़ी कंफर्ट केबिन के अंदर देखने के लिए मिलता है। तो इस तरह का है दोस्तों इसका फ्रंट, आप देख सकते हैं। Sml की ब्रांडिंग है क्रोम फिनिश के साथ में, जो कि गाड़ी के फ्रंट फेशिया को काफ़ी खूबसूरत बना रही है। यहाँ पर आप देखेंगे सम्राट की ब्रांडिंग है, SamratGs की ब्रांडिंग आपको देखने के लिए मिलती है। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर रिफ्लेक्टर वगैरह दिए गए हैं जो कि आपकी सेफ्टी को एनहेंस करते हैं। जब आप नाइट में गाड़ी चलाते हैं तो ये जो है चमकते हैं और आपकी गाड़ी की जो है विजिबिलिटी काफ़ी शानदार बनी रहती है। तो दोस्तों फिलहाल हमारे पास में है इसका सीएनजी वेरिएंट, जिसके अंदर आप देखेंगे डोर के ऊपर आपको यहाँ पर जो है सीएनजी टर्बो की ब्रांडिंग जो है देखने के लिए मिलती है।
दोस्तों सीएनजी गाड़ी होने के बावजूद आपको यहाँ पर टर्बो चार्जर की फैसिलिटी मिलती है इंजन के साथ में, जिससे कि आपके इंजन की पावर काफ़ी एनहेंस हो जाती है और आपकी फ्यूल एफिशिएंसी भी यहाँ पर काफ़ी होती है। चौंतीस सौ पचपन सीसी का आपको four cylinder B S six engine मिलता है SamratGs के अंदर, जो कि S L T six engine है। और इस इंजन से दोस्तों अगर हम पावर की बात करें तो 107 एच पी का पावर और 315 एन एम का बेहतरीन टॉर्क आपको इन ट्रक्स के साथ में मिल जाता है। दोनों ही साइड में आपको काफ़ी बड़े ओ आर वी एम दिए गए हैं, जो कि आपको रोड पर पीछे काफ़ी दूर तक जो है निगाह जमाए रखने में सहायक होते हैं। तो दोस्तों हमारे पास में है इसका 21 फीट वेरिएंट, जो कि GS Global Series वाला ट्रक है, जिसके केबिन को आप जो है इजीली टिल्ट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको डे कैब दिया जाता है, मैनुअली आप इसको टिल्ट कर सकते हैं एक व्यक्ति आसानी से। आठ पच्चीस सोलह के आपको टायर मिलते हैं गाड़ी के अंदर। और सस्पेंशन के लिहाज से दोस्तों आपको सेमी इलिप्टिकल सस्पेंशन मिलते हैं ट्रक के अंदर और काफ़ी बेहतरीन फ्यूल एफिशिएंसी के साथ में आपको 2022 के अंदर ये ट्रक्स जो है अवेलेबल होते हैं। अगर हम फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको इसके अंदर 108 केजी की जो है सीएनजी फिल करने के लिए टैंक्स मिलते हैं, जिसके अंदर आप काफ़ी मात्रा के अंदर सीएनजी फिल करके एक लंबी दूरी तक की यात्रा को कवर कर पाते हैं। आपको बार बार रिफिलिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इस तरह का है दोस्तों इसका साइड पोर्शन। इन ट्रक्स को दोस्तों आप केबिन विद चेसिस और cabin with cargo body options के साथ में परचेज कर पाते हैं। दोस्तों अगर हम कीमतों की बात करें तो इन गाड़ियों की कीमत लगभग आपको साढ़े बाईस लाख रुपए के आसपास पड़ती है। बाकी डिपेंड करता है कि आपके शहर और राज्य में क्या स्थिति है, कीमतें भिन्न भी हो सकती हैं। मैंने आपको एक टेंटेटिव आइडिया यहाँ पर दिया है। Sml की ब्रांडिंग बड़े लेटर्स के अंदर और रियर में आपको protector bumper, reverse parking sensor जैसी सुविधाएं मिलती हैं, जिससे कि आप इजीली अपनी गाड़ी को अकेले ही रिवर्स कर पाते हैं।
सात टन तक के आसपास की आपको पेलोड कैपेसिटी मिलेगी S M L Samrat G S इक्कीस फीट वेरिएंट के अंदर। बाकी दोस्तों आप इन ट्रक्स को 19 फीट, 21 फीट और 17 फीट कई तरह के बॉडी लेंथ ऑप्शंस के साथ में परचेज कर सकते हैं। पीछे आपको रिफ्लेक्टर दिए जाते हैं जिससे कि आपकी विजिबिलिटी नाइट के समय में भी काफ़ी इन्हेंस होती है। तो दोस्तों छः टायर आपको गाड़ी के अंदर मिलेंगे और एक टायर आपको स्पेयर व्हील के रूप में यहाँ पर दिया जाता है। 228 मिलीमीटर का शानदार ग्राउंड क्लियरेंस आपको बनाता है, किसी भी तरह के कच्चे पक्के रास्ते में आसानी से निकल जाने में सक्षम। तो दोस्तों बॉडी के साथ चारों तरफ आप देख सकते हैं रिफ्लेक्टर वगैरह मिलेंगे, टर्न इंडिकेटर मिलेंगे, जिससे कि आपकी सेफ्टी काफ़ी इन्हेंस होती है। और सात टन से भी ज़्यादा का माल आप इन ट्रक के साथ में लेके जा सकते हैं। हालांकि आपको यहाँ पर सात टन की जो है पेलोड कैपेसिटी इस ट्रक के साथ में मिलती है।
अब हम केबिन के अंदर की अगर बात करते हैं तो आप देख सकते हैं दोनों ही साइड में आपको लॉक करने का प्रावधान होता है। केबिन के दोनों ही साइड में आपको टर्न इंडिकेटर वगैरह दिए गए हैं, जिससे कि आपकी सेफ्टी भी कहीं ना कहीं इनहेंस होती है। ग्लोबल सीरीज आपको यहाँ पर ये जो है ट्रक्स मिल जाते हैं। और हम डोर को इस तरह से कुछ ओपन करते हैं। जीएस की आपको यहाँ पर जो है ब्रांडिंग देखने के लिए मिलती है। और केबिन के अंदर का अगर हम स्पेस देखते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर वॉक थ्रू स्पेस देखने के लिए मिलता है, यानी कि ड्राइवर इस साइड से उस साइड में भी आसानी से निकल जा पाता है। ऐसी स्थिति का दोस्तों फ़ायदा जब होता है जब आप अपनी गाड़ी को किसी दीवार वगैरह के सहारे पार कर देते हैं और आपको डोर को खोलने के लिए जगह नहीं रहती है, तो आप जो है इस स्पेस का फ़ायदा उठा करके इस साइड से उस साइड में आसानी से निकल जा पाते हैं। तो डोर के अगर हम इंटीरियर की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार इसके अंदर जो है इंटीरियर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आप कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हैं। काफ़ी अच्छी मजबूत जो है यहाँ पर प्लास्टिक मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। म्यूजिक सिस्टम का स्पीकर लगाने के लिए आपको जगह दी गई है। और यहाँ पर आपकी जो सीट है ड्राइवर सीट, इसको आप आगे पीछे और रिक्लाइन भी टर्न कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी आपको विनाइल मटेरियल की जो है यहाँ पर जो है सीट्स दी गई हैं, काफ़ी अच्छी सीट है। ड्राइवर के साथ साथ यहाँ पर जो है दो लोगों की बैठने की व्यवस्था आपको मिल जाती है। तो दोस्तों ड्राइवर को ऊपर चढ़ने के लिए यहाँ पर आपको फुट पैड वगैरह दिया गया है, जिससे कि ड्राइवर भाई हमारे आसानी से एंट्री ले पाते हैं। और यहाँ पर आपको पावर स्टीयरिंग मिलता है इसके अंदर, जो कि टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक फंक्शन के साथ में आता है, जो कि आपके गाड़ी चलाने के अनुभव को काफ़ी कंफर्टेबल बनाते हैं, यानी कि आपको यहाँ पर जो है फटीगलेस जो है ड्राइविंग एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलता है। और अगर हम लेग स्पेस के हिसाब से देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार स्पेस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलता है। ऊपर चढ़ने के लिए आपको यहाँ पर जो है ग्रैब हैंडल वगैरह दिए गए हैं, जिससे कि आप इनको पकड़ करके आसानी से ऊपर चढ़ पाते हैं। अगर हम केबिन के और कंफर्ट की बात करें तो आप देखेंगे दोनों ही साइड में आपको सनवाइजर वगैरह दिए गए हैं, जो कि आपको धूप वगैरह में गाड़ी चलाना काफ़ी कंफर्टेबल बनाते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम दूसरी साइड से भी गाड़ी को देखें तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं काफ़ी स्पेशियस आपको केबिन के अंदर जगह मिलती है, यानी कि आपको रूमी केबिन जो है गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलता है। सेफ्टी ई एल आर बेल्ट वगैरह आपको मिलती हैं और यहाँ पर आपको दो लोगों की बैठने की व्यवस्था है। एयर कंडीशन भी आपको लेने का प्रावधान होता है, लेकिन आपको ब्लोअर जो है कंपलसरी हर गाड़ी के साथ में मिल जाता है। आप जो है एयर कंडीशन भी ले सकते हैं। ब्लोअर काफ़ी पावरफुल है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी स्पीड के साथ में आपको हवा मिलती है। यहाँ पर आपको इसके अंदर फ्यूज कनेक्शंस भी मिल जाते हैं और आपका टूल किट वगैरह भी रखने के लिए एक ग्लव बॉक्स गाड़ी के अंदर यहाँ पर दिया गया है। साथ ही दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर स्पेस की कोई कमी नहीं है केबिन के अंदर, और केबिन के पीछे की साइड में आपको यहाँ पर जो एक विंडो दिया गया है जिससे कि आप यहाँ पर अपने कार्गो एरिया के ऊपर भी निगाह बनाए रख पाते हैं। साथ ही आपको हवा और रोशनी का भी यहीं से आनंद मिल जाता है। तो दोस्तों अगर हम इंटीरियर की और बात करें तो आप देखेंगे डैशबोर्ड आपको काफ़ी खूबसूरत यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। साथ ही आपके मनोरंजन के लिए यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम भी गाड़ी के अंदर दिया गया है, जिसके अंदर आप ऑक्स की कनेक्टिविटी कर सकते हैं, यूएसबी है और ब्लूटूथ के द्वारा कनेक्ट करके आप रेडियो एफएम वगैरह का आनंद ले सकते हैं। लोअर का कंट्रोल स्विच आपको यहाँ पर मिलता है और यहाँ पर आपके बॉटल होल्डर वगैरह दिए गए हैं, पार्किंग ब्रेक लीवर है, फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आपको ये गाड़ियाँ अवेलेबल हैं, जिसका छोटा सा गियर शिफ्ट लीवर आपको यहाँ पर दिया गया है, जो कि एक कार चला रहे हो आपको ऐसी फील यहाँ पर ये जो है कराता है। पीछे की साइड में अगर आप और देखते हैं तो यहाँ पर आपको फायर एक्सटिंग्विशर है और टाई रोड वगैरह ऐसी चीज़ें आपको यहाँ पर जो है टूलिंग्स के हिसाब से दी जाती हैं। आप जो बीच वाली सीट है इसको आप इस तरह से फोल्ड भी कर सकते हैं और फोल्ड करके आप जो है अपना यहाँ पे सामान इजीली निकाल सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आप जैसे ही की को ऑन करते हैं आपको यहाँ पर तमाम सारी इन्फॉर्मेशन शो होती हैं। इस साइड में आपका इंजन आरपीएम शो हो जाएगा, वहाँ पर आपका स्पीडोमीटर है, बीच में आपको फ्यूल गेज है, इंजन टेम्परेचर है, तमाम सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो होती हैं। साथ ही दोस्तों आपको बीच में एक डिजिटल इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले भी दिया गया है, जिसके अंदर आपको यहाँ पर डिजिटली तमाम सारी इन्फॉर्मेशन शो होती रहती हैं, जैसे कि ओडोमीटर है, टाइम वगैरह है, आपका कितना अदर इन्फॉर्मेशन जो है आपको यहाँ पर मिलती रहती हैं।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ 2022 Samrat GS truck CNG variant के बारे में इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको तमाम सारी जानकारी दे दी है। अगर आपको ये सब जानकारियाँ अच्छी लगी हैं तो इनको अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो आप सब्सक्राइब करे बगैर ना जाइएगा। हमने तमाम सारी कंपनीज़ के ट्रक्स के वीडियो हमारे चैनल पर दिए हुए हैं, आप उनको भी ज़रूर विजिट करिएगा। आइशर, टाटा, महिंद्रा सभी की हमने सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप उन्हें विजिट करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।